बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज मैं आपको इस वीडियो लेक्चर के अंदर be plus to plus first form of verb का Past टेंस में इस्तेमाल पढ़ाने जा रहा हूँ। आपने हेडिंग लिखना है be plus to plus first form of verb in Past tense, lesson number 54। अच्छा, अब आपने उर्दू में पहचान की हेडिंग लिखना है, लिखें सब हेडिंग उर्दू में पहचान। स्टूडेंट्स, जैसे कि लेसन नंबर 53 में आपने be plus two plus first form of verb का प्रेजेंट टेंस में इस्तेमाल सीखा, तो यहाँ पर सिर्फ इतना चेंज आएगा कि जो प्रेजेंट है वो पास्ट में चेंज हो जाएगा, यानी उर्दू में आ, है, है, हो, हूँ की बजाय था, थी, थे, थी, और इंग्लिश में इज़ एम आर की जगह वाज वर आ जाएगा, बाकी कोई चेंज नहीं आएगा। अच्छा, ये तो आपको मालूम है कि इन सेंटेंसेस में वो काम आ, पाए जाते हैं जिनको सेंटेंस का सब्जेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत करता है। और आपको मालूम है कि to plus first form of verb को मैं बता चुका हूँ कि इंग्लिश में इन्फिनेटिव और उर्दू में मस्दर भी कहा जाता है। अब आपने उर्दू में पहचान लिखना है। अगर उर्दू के फ़िक्रे के आखिर में ना था, नी थी, ने थे या नी थी वगैरह में से कोई एक आए तो फ़िक्रा be plus to plus first form of verb के ज़माने माजी वाला होता है। तो स्टूडेंट देखिए, सिर्फ ना है नी है के बजाय ना था नी थी ये आ गया और कोई चेंज नहीं आया। अब आपने हेडिंग लिखना है स्ट्रक्चर्स और आपने अफर्मेटिव स्ट्रक्चर लिखना है। सबसे पहले लिखिए subject plus was and were plus to plus first form of verb plus rest of the sentence. Student देखिए यहाँ पर स्ट्रक्चर भी क्या हुआ, इस एम आर की जगह वाज वर आ गया, बाकी सब कुछ वही, यानी शुरू में सब्जेक्ट फिर वाज वर के बाद टू प्लस फर्स्ट फॉर्म और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। आप एग्जाम्पल ले लें, ये फर्स्ट एग्जाम्पल हम ले लेते हैं इस स्ट्रक्चर की, जो अफर्मेटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर है, पॉजिटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर है। उससे आटा छानना था। आप इसकी इंग्लिश सुनिए, she was to sift the flour. Student देखिए यहाँ पर क्या है कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लगाई गई थी कि तुमने आटे को छानना है, लेकिन किसी तरह वो छान ना सकी। तो फिर उसने जब नहीं छाना तो एक शख्स बात कर रहा है कि उसे आटा छानना था, मतलब है कि उसने छानना था लेकिन छाना ना, वो ना छान सकी। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, उन्हें ये काम आज ख़त्म करना था। They were to finish this work today. देखें, कुछ लोग हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये थी कि उन्होंने ये आज काम ख़त्म करना था, लेकिन वो ऐसा ना कर सके, तो कहा जा रहा है कि उन्हें ये काम ख़त्म करना था, तो they were to finish this work today. तो स्टूडेंट बात इस तरह है कि सब्जेक्ट के बाद वाज वर आएगा और आगे जो सेंटेंस के अंदर काम होगा वो टू और फर्स्ट फॉर्म के तौर पर, और आगे रेस्ट ऑफ द सेंटेंस लिख दिया जाएगा। ये मैंने आपको दो एग्जांपल्स इस स्ट्रक्चर की दी। अब आपने नेगेटिव स्ट्रक्चर पे आ जाना है, लिखिए सब्जेक्ट प्लस वाज या were plus not plus to plus first form of verb plus rest of the sentence. Example सुनिए, उसे आटा नहीं छानना था। She was not to sift the flour. सिर्फ इतना चेंज आया कि वाज के बाद नॉट, बाकी कोई चेंज नहीं आया। आगे सुनिए, उन्हें आज ये काम ख़त्म नहीं करना था। They were not to finish this work today. तो वर के बाद नॉट आया और कोई चेंज नहीं आया। अब आप इंट्रोगेटिव पे आ जाइए, लिखिए वाज या were plus subject plus to plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Student देखिए वाज वर शुरू में चला गया, बाकी कोई चेंज नहीं आया। एग्जाम्पल ले लेते हैं, क्या उसे आटा छानना था? Was she to sift the flour. Was शुरू में चला गया, बाकी कोई चेंज नहीं आया, एंड में क्वेश्चन मार्क आया। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, क्या उन्हें ये काम आज ख़त्म करना था? Were they to finish this work today, और एंड में क्वेश्चन मार्क। तो स्टूडेंट देखिए वर शुरू में चला गया, एंड में क्वेश्चन मार्क, बाकी कोई चेंज नहीं आया। डबल इंट्रोगेटिव पे चलते हैं, लिखिए डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर वाई व्हेन वेयर या हाउ प्लस वाज या were plus subject plus to plus first form of verb plus rest of the sentence plus question mark. Example ले लेते हैं कि उसे क्यों आटा छानना था? Why was she to sift the flour. Student देखिए डबल इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर क्या था कि वाई व्हेन वेयर या हाउ जो भी आए सबसे पहले, फिर वाज वर, फिर सब्जेक्ट, फिर जो सेंटेंस के अंदर काम होगा टू फर्स्ट फॉर्म और rest of the sentence and में क्वेश्चन मार्क। तो मैंने पहली एग्जांपल क्या लिखवाई, उसे आटा क्यों छानना था, तो वाई सबसे पहले आया, फिर वाज आया, फिर शी, फिर टू सिफ्ट और आगे द फ्लोर एंड में क्वेश्चन मार्क। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, उन्हें ये काम आज क्यों खत्म करना था? Why were they to finish this work today. Why शुरू में, फिर वर और फिर दे सब्जेक्ट, फिर टू फिनिश और दिस वर्क टुडे। स्टूडेंट ये था उर्दू में पहचान, इंग्लिश में स्ट्रक्चर, उनकी एग्जाम्पल। अब आ जाते हैं सेंटेंसेस फॉर spoken english. क्या चेंज आता है रिटन और spoken english में? आप हेडिंग लिखिए सेंटेंसेस फॉर spoken english. ये एग्जाम्पल लिखिए, she was not to sift the flour, उसे आटा नहीं गूंदना था, ये रिटन इंग्लिश। और स्पोकन में क्या होगा? She wasn't to sift the flour. Was not को कंट्रैक्शन में वाजंट कर दिया, बाकी कोई चेंज नहीं आया। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। उन्हें ये आज काम ख़त्म नहीं करना था, they were not to finish this work today. ये रिटन इंग्लिश, स्पोकन में क्या चेंज आएगा? लिखिए they weren't to finish this work today. Were not को वरंट कर दिया, बाकी कोई चेंज नहीं आया। नेगेटिव इंट्रोगेटिव पे चलते हैं। क्या उसे आटा नहीं छानना था? Was she not to sift the flour. और ये रिटन इंग्लिश और स्पोकन में क्या होगा? Wasn't she to sift the flour. देखिए वाज not को कंट्रैक्शन में करके वाजंट शुरू में लेकर बाकी कोई चेंज नहीं आया। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। आ, क्या उन्हें आज ये काम ख़त्म नहीं करना था? Were they not to finish this work today. ये रिटन इंग्लिश, स्पोकन में क्या होगा? Weren't they to finish this work today. Were not को वरंट करके कंट्रैक्शन में करके शुरू में लेगा, बाकी कोई चेंज स्पोकन इंग्लिश में नहीं आया। अब चलते हैं कि स्टेटमेंट बोलकर अपने सामने वाले शख्स से कंफर्म कैसे करवाते हैं। उर्दू में बोलते हैं है ना, और इंग्लिश में क्या होता है? आप ज़रा एग्जांपल लिखिए। She was to sift the flour, उसे आटा छानना था, है ना, कामा लगा के वाजंट शी. ये पॉजिटिव स्टेटमेंट तो वाजंट शी, ये इसका है ना होगा वाज के साथ, नॉट को कंट्रैक्शन में किया। एक और सुने, they were to finish this work today, उन्हें आज ये काम ख़त्म करना था, है ना, कॉमा लगाकर वरंट दे, एंड में क्वेश्चन मार्क। स्टूडेंट क्या करते हैं, पॉजिटिव स्टेटमेंट हो तो वही हेल्पिंग वर्ब उस स्टेटमेंट का लेकर उसके साथ नॉट को कंट्रैक्शन में ले जाते हैं और आगे सब्जेक्ट लेकर एंड में क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। लेकिन अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव हो, सॉरी भाई, लेकिन अगर स्टेटमेंट नेगेटिव हो तो फिर क्या करते हैं, आप सुनिए, she was not to sift the flour, उसे आटा नहीं छानना था। अब इसका है ना कैसे होगा, कॉमा लगाकर वाशी क्वेश्चन मार्क। जब नेगेटिव स्टेटमेंट तो वाशी होगा, जो हम कंफर्म करवाने के लिए क्वेश्चन टैग लगाते हैं, वाजंट शी नहीं होगा। एक और ले लें example, they were not to finish this work today, उन्हें यह काम ख़त्म नहीं करना था, है ना, वर दे, तो कंफर्मेशन के लिए वर दे वरंट दे नहीं होगा क्योंकि स्टेटमेंट नेगेटिव है। अच्छा स्टूडेंट, ये सेंटेंसेस फॉर spoken english जो चेंज आता है वो भी बता दिया। अब चलिए सेंटेंसेस फॉर प्रैक्टिस, आप हेडिंग लिखिए सेंटेंसेस फॉर प्रैक्टिस और एग्जांपल लिखिए, मुझे कपड़े धोना थे, I was to wash the clothes, उसे कपड़े इस्त्री नहीं करना थे, she was not to press the clothes.
क्या तुम्हें लाहौर जाना था? Were you to go to Lahore? क्या अम्मी जान ने खाना नहीं बनाना था? Was the mother not to cook food? उसने क्यों अपना घर बेचना था? Why was he to sell his house? किसने अपनी नौकरी से इस्तीफा देना था? Who was to resign from his job? तुमने कितनी किताबें खरीदना थी? How many books were you to buy? उसने कितना दूध बेचना था? How much milk was he to sell? ये कितना, कितनी और कितने की इंग्लिश हाउ मैनी भी होती है और हाउ मच भी। अगर आ, ऐसा नाउन हो जिसकी तादाद होती है तो उसलिए उसके लिए कितना, कितनी, कितने की इंग्लिश हाउ मैनी की जाती है और ऐसा नाउन जिसकी मिकदार हो उसके लिए कितना, कितनी, कितने की इंग्लिश हाउ मच की जाती है। जैसे कि कितनी किताबें थी तो हाउ मैनी बुक्स, कितना दूध था तो हाउ मच मिल्क। दूध की मिकदार होती है और किताबों की तादाद। और हाउ मैनी और जो जिसके लिए कहा जाता है हाउ मैनी यानी कितना, कितनी या कितने, वो साथ ही आता है हाउ मैनी बुक्स, जैसे बुक्स हाउ मैनी के साथ ही आया और हाउ मच के साथ ही आया मिल्क। तो आपने याद रखना है कि जैसे मैंने बोला कि how many books were you to buy, तुमने कितनी किताबें खरीदना थी, या हाउ मैनी बुक्स सबसे पहले आएगा, फिर वर, फिर यू, फिर आगे टू और फर्स्ट फॉर्म टू बाय। और कितना दूध उसने बेचना था, हाउ मच मिल्क, ये सबसे पहले, फिर वाज, फिर ही और फिर बेचना की इंग्लिश टू सेल। स्टूडेंट ये आपने याद रखना है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं। उसने अपने बच्चों को अंग्रेज़ी पढ़ाना थी, He was to teach English to his children. और लास्ट एग्जांपल पे चलते हैं। मैंने अपना वादा पूरा करना था, I was to fulfil my promise. तो स्टूडेंट ये सब कुछ था जो कुछ मैंने आपको इस लेक्चर के अंदर पढ़ाना था। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरा लेक्चर पसंद आया है, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो से इतना ही। अल्लाह हाफिज़।